Hello students, welcome to my YouTube channel maths idol. Myself doctor kavita gupta। बच्चों, मैं आज आपको सिखाऊंगी कि homeomorphism क्या चीज़ होती है, इसके Definition और इसके एग्जाम्पल्स। ये आपकी बुक में बेटा 3.5.1 सेक्शन से 3.5.3 तक कवर कर देगा। सो लेट अस स्टार्ट बच्चों। देखिए बेटा, Definition सीखेंगे पहले homeomorphism की। सबसे पहली बात कि homeomorphism एक फंक्शन है, ठीक है। तो it is a function from metric space X to a metric space Y, ठीक है। एक्स का मीट्रिक डी एक्स है और वाई का मीट्रिक डी वाई है। अब इस एफ के ऊपर मैंने चार कंडीशन लगानी है ताकि ये homeomorphism बन जाए। क्या क्या है कि एफ जो है वो वन वन होना चाहिए, एफ ऑन टू होना चाहिए, एफ वन वन होना चाहिए, एफ ऑन टू होना चाहिए, एफ कॉन्टिन्यूस होना चाहिए। दूसरी बात देखिए बेटा, अगर एफ वन वन और ऑन टू दोनों है तो हमारा एफ इनवर्स हमेशा एग्जिस्ट करेगा। तो जो ये एफ इनवर्स एग्जिस्ट करेगा ना, ये भी कॉन्टिन्यूस होना चाहिए। तो मेरे पास क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए homeomorphism बनाने के लिए? एफ वन वन होना चाहिए, ऑन टू होना चाहिए, कॉन्टिन्यूस होना चाहिए और इसका एफ इनवर्स जो है that should also be continuous. अगर ये सारी प्रॉपर्टीज सेटिस्फाई हो जाएंगी तो वो homeomorphism बनेगा, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, a mapping which is both one one and onto, क्योंकि जब तक वो वन वन ऑन टू नहीं होगा तो उसका इनवर्स एग्जिस्ट करे ये कोई ज़रूरी नहीं है। तो इनवर्स तभी एग्जिस्ट करता है जब वन वन ऑन टू होगा, तो इसलिए ये वन वन ऑन टू तो अपने आप होना ही चाहिए। ये homeomorphism तब बन जाएगा जब इसकी एफ और एफ इनवर्स दोनों जो हैं वो कॉन्टिन्यूस हो जाएंगे। अब आप देख सकते हैं कि if F is a mapping from X to Y then F inverse is a mapping from Y to X होगा, ठीक है। तो एफ जो है कॉन्टिन्यूस ऑन एक्स होना चाहिए और F inverse should be continuous on Y होना चाहिए। <clears throat> इस केस में हम वाई को क्या बोलेंगे कि वो होमियोमॉर्फिक इमेज है एक्स की। बच्चों इसको होमोमॉर्फिक मत बोल देना, होमोमॉर्फिक जो ग्रुप थ्योरी में करते हो वो नहीं है, दिस इज होमियोमॉर्फिक। तो y is called the homeomorphic image of x if there exist a homeomorphism from x on to y। तो हम ये भी बोल सकते हैं कि x and y both are homeomorphic to each other, ठीक है बच्चों। अब हम शो करेंगे कि homeomorphism एक इक्विवेलेंस रिलेशनशिप है। तो हमने क्या किया, इसको इक्विवेलेंस रिलेशन को इस वाले सिंबल से डिनोट कर दिया, ठीक है, कि दो मैट्रिक्स एक्स और वाई जो हैं ये होमियोमॉर्फिक कब कहलाएंगे, वो सॉरी <clears throat> अगर ये होमियोमॉर्फिक हैं तो इनके बीच में इक्विवेलेंस रिलेशनशिप होगा। <clears throat> इक्विवेलेंस का क्या मतलब होता है, रिफ्लेक्सिव सिमेट्री और ट्रांजिटिविटी। तो देखिए रिफ्लेक्सिविटी के लिए हम क्या करेंगे कि x is reflexive to x, मतलब x is related to x, यानी कि x is homeomorphic to x। तो ये हम कैसे बता सकते हैं कि x is homeomorphic to x, जब x से x पर कोई ऐसी मैपिंग एग्जिस्ट करे जो कि वन वन भी हो, ऑन टू भी हो, और कॉन्टिन्यूस भी हो और उसका इन्वर्स लेने पर भी कॉन्टिन्यूस आए, तभी वो होगा। तो हमने क्या किया, एक मैपिंग आई डिफाइन कर दी फ्रॉम एक्स टू एक्स, ठीक है। अब ये कैसे डिफाइन करिए, आइडेंटिटी मैप। आइडेंटिटी मैप सबको पता है, I x equal to X होता है for all x belongs to X, ठीक है। तो अब आप ये देखेंगे कि आप सबको पता है कि आइडेंटिटी मैपिंग जो होती है वन वन भी होती है, ऑन टू भी होती है और कॉन्टिन्यूस भी होती है, ठीक है। और इसका इन्वर्स भी एग्जिस्ट करता है और वो भी कॉन्टिन्यूस होता है। सब बच्चे आइडेंटिटी मैप के बारे में बहुत अच्छे से जानते हैं, ठीक है। तो अगर आइडेंटिटी मैप हमें बताता है कि जो एक फंक्शन, जो भी कोई एक metric space है वो होम्योमॉर्फिक टू इटसेल्फ होगा, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट आ जाइए सिमेट्री। सिमेट्री होती है कि X is homeomorphic to another metric space Y. कब होगा? जब इनके बीच में एक homeomorphism एग्जिस्ट करेगी। homeomorphism का नाम रखा मैंने एफ, ठीक है। तो F is a homeomorphism from X to Y. मुझे शो करना है कि Y is also homeomorphic to X, यानी कि मुझे शो करना है कि वाई से एक्स पर भी एक homeomorphism एग्जिस्ट करती है, ये मुझे शो करना है। तो देखो ये बड़े आराम से हो जाएगा। जब आपको पता है कि एक्स और वाई होम्योमॉर्फिक हैं, इसका मतलब <clears throat> एक्स से वाई पर एक homeomorphism एग्जिस्ट करती है। इसका मतलब ये जो एफ है ये वन वन भी है, ऑन टू भी है, कॉन्टिन्यूस भी है और एफ इनवर्स एग्जिस्ट भी करता है और वो भी कॉन्टिन्यूस है। तो अब ये एफ इनवर्स कहाँ से कहाँ होगा? एफ इनवर्स होगा वाई से एक्स पर, ठीक है। तो ये एफ इनवर्स भी कॉन्टिन्यूस है, ये तो हमें इसी डेफिनेशन ने बता दिया कि एफ जो है homeomorphism है, तो ये एफ इनवर्स कॉन्टिन्यूस भी आ गया, ठीक है। और आपको पता है कि अगर F one one on to होता है तो उसका एफ इनवर्स एग्जिस्ट भी करता है और वो भी वन वन ऑन टू होता है। तो ये एफ इनवर्स वन वन भी हो गया और ऑन टू भी हो गया। ये सिंपल प्रॉपर्टी है मैपिंग्स की, ठीक है। तो वन वन भी आ गया, ऑन टू भी आ गया और कॉन्टिन्यूस भी आ गया। अब मुझे शो करना है कि ये एफ इनवर्स homeomorphism है, तो मुझे क्या शो करना रह गया कि एफ इनवर्स का जब मैं इनवर्स लूँ तो वो भी कॉन्टिन्यूस होना चाहिए। तो आप सबको पता है एफ इनवर्स इनवर्स क्या होता है, एफ होता है, ठीक है। तो वो ऑलरेडी कॉन्टिन्यूस ही है, तो हमारा क्या आ गया, F inverse is also homeomorphism. तो इसका मतलब y is symmetric to X आ गया, तो सिमेट्री होल्ड्स। चलिए नेक्स्ट करते हैं ट्रांजिटिविटी। ट्रांजिटिविटी में क्या होता है बेटा, तीन चीजें आएंगी, टी से टी याद रखा करो, ट्रांजिटिविटी मतलब थ्री, इसका मतलब हमें तीन अब वो लेने पड़ेंगे एलिमेंट्स। तो मैंने लिया कि एक्स, वाई और जेड तीन metric spaces हैं जिसमें एक्स होम्योमॉर्फिक टू वाई है, वाई होम्योमॉर्फिक टू जेड है। मुझे शो करना है that X is homeomorphic to Z. अब बेटा जब मैंने बोला X is homeomorphic to Y, तो इसका क्या मीनिंग है कि एक homeomorphism एग्जिस्ट करती है फ्रॉम एक्स टू वाई, तो उसका नाम मैंने रख दिया एफ। जब वाई होम्योमॉर्फिक टू जेड है, इसका मतलब वाई से जेड पर भी एक होम्योमॉर्फिक एग्जिस्ट करती है। मुझे शो करना है X is homeomorphic to Z. तो आप देखिए, आप सबको पता है कि अगर एफ एक मैपिंग है एक्स से वाई पर और जी एक मैपिंग है वाई से जेड पर, तो जी ओ एफ एक मैपिंग होगी एक्स से जेड पर। और आपने शो किया हुआ है कि ये composition of two continuous maps is continuous. आपने तो ये भी शो किया हुआ है कि composition of two uniformly continuous maps is uniformly continuous. Anyway हमें कॉन्टिन्यूस चाहिए तो हमने ले लिया कि जी ओ एफ जो होगा वो कॉन्टिन्यूस आ जाएगा। <clears throat> दूसरी बात, अगर जी और एफ अपने आप में वन वन और ऑन टू हैं तो ये मैपिंग्स की प्रॉपर्टी है कि इनका कंपोजिशन जो लेंगे that is also one one and onto. तो जी ओ एफ मुझे वन वन भी मिल गया, ऑन टू भी मिल गया और कॉन्टिन्यूस भी मिल गया। मुझे इसका इन्वर्स शो करना है कि कॉन्टिन्यूस है। तो देखो जी ओ एफ का इन्वर्स क्या होता है, आप सबको पता है कि ये जो होता है इन्वर्स हमेशा पीछे से खुलता है, तो एफ इनवर्स हो जी इनवर्स हो जाएगा। अब एफ इनवर्स अपने आप में कॉन्टिन्यूस है, जी इनवर्स अपने आप में कॉन्टिन्यूस है। क्यों कॉन्टिन्यूस है? क्योंकि एफ और जी जो थे homeomorphism थे। homeomorphism की फोर्थ प्रॉपर्टी थी कि इनका इनवर्स जो होता है वो कॉन्टिन्यूस है। तो ये और ये अपने आप में कॉन्टिन्यूस है तो इनका कंपोजिशन भी कॉन्टिन्यूस होगा। एफ इनवर्स और जी इनवर्स किसके बराबर है? जी ओ एफ इनवर्स के, तो ये भी कॉन्टिन्यूस आ गया। तो हमारे को पता चला कि जी ओ एफ भी homeomorphism बना रहा है। तो <clears throat> जी ओ एफ था कहाँ से कहाँ तक? एक्स से जेड पर। तो हमें एक्स से जेड पर एक homeomorphism मिल गई, <coughs> तो X is homeomorphic to Z आ गया। ठीक है बच्चों, तो हमने तीनों प्रॉपर्टी शो कर दी, रिफ्लेक्सिविटी, सिमेट्री और एंटी सिमेट्री। इससे हमें पता चल गया कि ये एक इक्विवेलेंस रिलेशनशिप। अब इसके कुछ एग्जाम्पल्स देखेंगे बेटा। ये देखो <clears throat> फर्स्ट एग्जाम्पल देखिए, आपको दो metric space दिए हैं, closed interval zero one and closed interval zero two, और इनके अंदर यूजुअल मीट्रिक लगाया गया। यूजुअल मीट्रिक का क्या मतलब होता है? D x y is equal to mod of x minus y. ठीक है, it can be seen that F from zero one to zero two given by f x equal to two x is a homeomorphism. ठीक है, ये एक homeomorphism है, हम ये शो करेंगे। कैसे शो करेंगे कि ये homeomorphism है? अगर ये homeomorphism है तो जीरो वन जो होगा वो होमियोमॉर्फिक टू जीरो टू आ जाएगा। ठीक है, तो ये हम कैसे शो करेंगे ये homeomorphism है, homeomorphism है। इसके लिए मुझे क्या शो करना पड़ेगा कि एफ वन वन है, ऑन टू है, कॉन्टिन्यूस है और इसका एफ इनवर्स जो है वो भी कॉन्टिन्यूस है। तो बहुत आराम से कर सकते हो बेटा। वन वन शो करने के लिए आपको पता है कि क्या Definition होती है, F x equal to F Y, तो हमें शो करना है एक्स इक्वल टू वाई। <clears throat> तो देखो मैंने ले लिया F x equal to F Y. अब एफ एक्स होता है टू एक्स, एफ वाई है टू वाई, दोनों तरफ से टू टू कैंसिल हो गया, आपका एक्स इक्वल टू वाई आ गया। तो ये मेरा क्या बन गया, वन वन बन गया। ऑन टू की Definition जरा रिकॉल कर ले, F is a function from A to B हो तो ऑन टू नेस की Definition क्या होती है, for any y belonging to B, ठीक है, मतलब को डोमेन का कोई भी एलिमेंट ले तो उसकी pre image there exist and a belongs to A such that f of A is equal to y.
यही होती है ऑन टू नेस की। तो हमारा यहाँ पे कोडोमेन कौन है? ज़ीरो टू टू। तो मैंने कोडोमेन में एक एलिमेंट लिया वाई, मैं उसके कॉरेस्पॉन्डिंग उसकी एक प्री इमेज ढूंढूंगी डोमेन के अंदर। तो x belongs to the domain zero one such that f of x होना चाहिए y, but f of x हमने कैसे डिफाइन किया हुआ है? टू एक्स। तो एफ ऑफ एक्स की जगह आ गया टू एक्स, तो two x equal to y आ गया, तो एक्स क्या आ गया? वाई बाई टू आ गया। अब ये एक्स है क्या? जीरो वन का एलिमेंट है, तो मुझे शो करना पड़ेगा ये वाई बाई टू जो है it belongs to the zero one, ताकि मेरा ये <clears throat> एक्स बिलोंग्स टू डोमेन बन जाए। तो आप देखिए वाई जो था कहाँ था? जीरो से टू के अंदर था, तो it means y is lying between zero and two. दोनों तरफ टू से डिवाइड किया तो क्या आ गया? <coughs> जीरो से वन आ गया इधर, वाई बाई टू क्या है? एक्स, तो एक्स किस में आ गया? जीरो से वन में आ गया। तो ये बात कंफर्म हो गई कि एक्स जो है डोमेन का ही एलिमेंट है। अब मैं वेरीफाई भी करूंगी कि ये जो एक्स की वैल्यू आई है ये f x equal to y को वेरीफाई करना है कि सेटिस्फाई कर रही है। तो क्या करोगे, इसमें एफ ऑफ एक्स में वाई बाई टू की वैल्यू डाल दो, <clears throat> एक्स की वैल्यू डाल दी वाई बाई टू। तो f of y by two क्या होता है? Two into y by two, क्योंकि एफ के साथ जो चीज़ ऑपरेट करोगे वो डबल हो रही है, तो क्योंकि हमने डिफाइन ही ये किया हुआ है f of x is equal to two x, तो अगर मैं एक्स की जगह वाई बाई टू डाल दूंगी तो यहाँ पे भी डल जाएगा, तो ये क्या आ जाएगा? Two into y by two which is equal to y. तो ये क्या बन गया? फंक्शन ऑन टू भी बन गया। अब मुझे शो करना है कि ये कॉन्टिन्यूस है, तो आप देखिए f x equal to two x है, ये तो पॉलिनोमियल ऑफ डिग्री वन है, आपको पता है कि पॉलिनोमियल तो पूरी रियल लाइन पे कॉन्टिन्यूस होते हैं, तो ये जो होगा हमारे जो गिवन इंटरवल्स हैं उनमें भी पॉलिनोमियल जो है कॉन्टिन्यूस हो जाएगा। अब बात, बात करते हैं एफ इनवर्स की। एफ इनवर्स कहाँ से कहाँ पे होगा? ये देखो एफ इनवर्स हो जाएगा जीरो टू से जीरो वन पर, और इसकी डेफिनेशन क्या हो जाएगी एफ एक्स की? एक्स बाई टू। जिस बच्चे को इनवर्स निकालना ना आता हो बहुत आसान तरीका बताती हूँ, ये देखो इधर f x equal to two x है ना, ठीक है, इस एफ एक्स को वाई लिख लो, तो मेरा आ गया y equal to two x, तो एक्स क्या आ गया? वाई बाई टू, तो वाई बाई टू डिफाइन होगा, ठीक है। तो एफ इनवर्स मेरा क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखो मैंने लिखा होगा f inverse is y by two या एफ मतलब f y equal to y by two लिखो या f x equal to x by two लिखो, ठीक है। तो ये मेरा एफ इनवर्स बन गया। अब आप देख सकते हो कि एक्स बाई टू भी क्या है, एक पॉलिनोमियल है <clears throat> ऑफ डिग्री वन, तो polynomials are always continuous on the whole real line, so they will be continuous on the subset of real line also. So f inverse जो है कॉन्टिन्यूस आ गया on the interval zero to two, तो f becomes a homeomorphism from one zero one to zero two, ठीक है। तो ये जो होगा जीरो वन से जीरो टू जो है, ये दोनों के दोनों इंटरवल्स जो हैं अंडर यूजुअल मीट्रिक होमियोमॉर्फिक हो जाएंगे। क्लियर है सब बच्चों को? नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए बेटा, <clears throat> ये सब एग्जाम्पल आपकी बुक के ही हैं, मैंने पेज नंबर भी लिख दिया है। देखो f x equal to log x जो है, ये homeomorphism बनाना है आपको इंटरवल जीरो टू इन्फिनिटी से आर। आप देखो कि लॉग का जो फंक्शन होता है, log of a negative number is not defined, तो लॉग जो होता है हमेशा ही डोमेन जो होता है जीरो इन्फिनिटी रखता है और रेंज जो होती है उसकी, अ, रियल लाइन आती है आपकी, ठीक है ना। तो मैंने इसको डिफाइन कर दिया एफ एक्स को लॉग एक्स। तो अब आपको बताना है कि क्या ये एफ एक्स जो होगा ये जीरो से इन्फिनिटी आर पे मैंने डिफाइन किया है ये, आपको शो करना है कि ये homeomorphism है, तो उसके लिए क्या शो करना है, one one on to continuous और इसका इन्वर्स भी कॉन्टिन्यूस होना चाहिए। आप सबको पता है लॉग एक्स का फंक्शन कॉन्टिन्यूस है, सबको ग्राफ याद होगा, ऐसे बनता है ना ग्राफ। तो आप देख सकते हो इस ग्राफ में कोई ब्रेक पॉइंट नहीं है इंटरवल जीरो टू इन्फिनिटी के बीच में, तो ये फंक्शन कॉन्टिन्यूस है। दूसरा आप देख सकते हो वन वन भी है, ये ऑन टू भी है। बच्चे वेरीफाई करना चाहे तो कर सकते हैं, नहीं तो आप वर्टिकल लाइन टेस्ट और हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्ट लगा के देख भी सकते हो कि ये वन वन भी है और ऑन टू भी है। इसका इन्वर्स निकालते हैं तो क्या होता है, आप सबको पता है कि लॉग एक्स का इन्वर्स एक्सपोनेंशियल फंक्शन होता है। आप सबको मालूम है ना कि ये लाइन है y इक्वल टू एक्स, ये ग्राफ है लॉग एक्स का। तो <clears throat> इसका जो मिरर इमेज लेंगे आप, e to the power x का ग्राफ आ जाएगा आपके पास, तो ये इसका इन्वर्स होता है। तो एफ इनवर्स एक्स क्या होगा, e to the power x होगा। जनरल सी प्रॉपर्टी है लॉग की और एक्सपोनेंशियल की। आपको पता है e to the power x का भी function one one on to और कॉन्टिन्यूस तीनों चीज़ें रखता है आपके पास। तो एफ और एफ इनवर्स जो होगा, एफ इनवर्स जो है आपके पास वो भी कॉन्टिन्यूस आ गया, तो एफ वन वन भी आ गया, ऑन टू भी आ गया, कॉन्टिन्यूस भी आ गया और एफ इनवर्स भी कॉन्टिन्यूस आ गया। तो इसका मतलब ये क्या बन गए, होमियोमॉर्फिक बन गए। क्लियर हो गई बच्चों बात। तो अब देखिए मेरे पास क्या है, रिमार्क में मैंने क्या लिखा है कि the homeomorphic metric spaces have the same collection of open sets. इनकी सेम कलेक्शन होगी ओपन सेट्स और क्लोज सेट्स की। मतलब अगर कोई दो metric space होमियोमॉर्फिक हैं तो इसका क्या मतलब है कि उनके बीच में कोई homeomorphism एग्जिस्ट करती है। अगर ऐसा होता है तो <clears throat> उनके ओपन सेट्स और क्लोज सेट्स की जो कलेक्शन है वो सेम होगी। मतलब अगर F is from X to Y is a homeomorphism तो एक्स के अंदर जो सेट्स ओपन होंगे वही, अ, वाई के अंदर भी ओपन होंगे, ठीक है। <coughs> Same with the close sets also. तो इसका मतलब all the properties related to open sets are reserved under, are preserved under homeomorphism. <coughs> ये भी याद रखें कि ऐसा नहीं है कि दो metric space होमियोमॉर्फिक बन गए तो वो सारी प्रॉपर्टीज शेयर करेंगे, ऐसा नहीं है, बट कुछ प्रॉपर्टीज शेयर करते हैं जिसमें से एक ओपन सेट्स की है, ठीक है। सम प्रॉपर्टीज जो होती हैं वो प्रिजर्व नहीं भी होती, जैसे कंप्लीटनेस और बाउंडेडनेस की प्रॉपर्टी homeomorphism में कंप्लीट नहीं होती। मतलब अगर एक्स होमियो कंप्लीट है तो कोई ज़रूरी नहीं है कि वाई भी कंप्लीट हो। समझ आ गया बच्चों आपको? मैं आपको ये चीज़ प्रूफ भी करा देती हूँ कि कंप्लीटनेस और बाउंडेडनेस की जो दो प्रॉपर्टीज़ हैं ये homeomorphism में प्रिजर्व नहीं होती। मतलब अगर एक metric space होमियोमॉर्फिक है तो कोई, सॉरी कंप्लीट है तो कोई ज़रूरी नहीं है कि उसकी होमियोमॉर्फिक इमेज भी कंप्लीट हो। उसका एग्जाम्पल देखिए, काउंटर एग्जाम्पल, मैंने x ले लिया नेचुरल नंबर्स और y मैंने सेट लिया है one by n, n belongs to n. इसके एलिमेंट किस फॉर्म के हैं, one, one by two, one by three, one by four, ये ले लिया। और नेचुरल नंबर्स आप सब जानते हैं। <clears throat> Metric space हमने डिफाइन कर दिया usual matrix mod x minus y.
अब मैंने ये बताना है कि ये होम्योमॉर्फिक है बट इनमें से एक कंप्लीट है, दूसरा कंप्लीट नहीं है। तो उसके लिए मैंने क्या किया, एफ एक फंक्शन डिफाइन किया एक्स से वाई पर as f x equal to one by x. आप देख सकते हैं कि वन बाई एक्स जो होगा वाई का एलिमेंट है और एक्स जो है नेचुरल नंबर है, ठीक है। यहाँ पर अगर एक्स नेचुरल नंबर है तो मैंने फंक्शन कैसे डिफाइन कर दिया, इधर वन बाई एक्स कर दिया। अब आप सबको पता है वन बाई एक्स का ग्राफ कैसा होता है नेचुरल नंबर से, यही वाला ग्राफ होगा। अगर नेचुरल नंबर है आपके पास ये वाले, तो ये एफ क्या आएगा आपका, वन वन भी आएगा, कॉन्टिन्यूस भी आएगा और ऑन टू भी आएगा आपके पास ये फंक्शन, ठीक है। अब क्लियर हो गई ये बात सबको कि यहाँ पर एफ जो है वन वन भी है, ऑन टू भी है और कॉन्टिन्यूस भी है। और एफ इनवर्स जो होगा <clears throat> दैट इज ऑल्सो कॉन्टिन्यूस है इसका यहाँ पे, क्योंकि आप ये देखो y को वन बाई एक्स डाल दो, मैंने बताया ना एफ एक्स की जगह y डाल दो तो x क्या आ जाएगा वन बाई वाई। तो एफ इनवर्स कैसे डिफाइंड है आपका, f inverse is from y to x as f inverse of y is equal to one by y, ये डिफाइंड है आपका। तो ये भी सेम फंक्शन ही आ गया, तो ये भी कॉन्टिन्यूस ही आ जाएगा आपका। तो एफ जो आ गया homeomorphism आ गई from x on to y. अब देखिए एक्स इक्वल टू एन है, ये क्या है, क्लोज्ड सबसेट है किसका, रियल लाइन का। और <clears throat> रियल लाइन क्या है आपकी, complete metric space है। तो आपको पता है कि नेचुरल नंबर्स जो होते हैं वो भी complete metric space बना देते हैं, ठीक है। तो n has no limit point, therefore n is closed. ये मैंने क्लोज्ड क्यों है ये लिख के दिया आपको कि हमने कैसे कह दिया कि एन क्लोज्ड है, क्योंकि जिसके पास कोई limit point नहीं होता, जैसे इंटीजर्स है, integers has no limit point, तो इंटीजर्स भी क्लोज्ड होते हैं। ऐसे ही एन के पास भी कोई limit point नहीं है तो एन भी क्लोज्ड है आपके पास, ठीक है। तो अगर n close subset of real line है <clears throat> और ये complete metric space भी है आपका, ये बात हमें मालूम है, ये हमने कर रखी है प्रॉपर्टीज़ की नेचुरल नंबर्स जो होते हैं वो complete metric space बना रहे हैं। But y is not complete, क्योंकि ये जो y equal to one by n, n belongs to n है ना, इसके अंदर हर कॉशी सीक्वेंस कन्वर्ज नहीं करता। देखो कंप्लीटनेस की डेफिनेशन क्या थी, एवरी कॉशी सीक्वेंस कन्वर्जेस इन, जैसे every Cauchy sequence in x converges in x, then x is a complete metric space. तो ये जो y है ये आपका कंप्लीट नहीं है, क्योंकि कोई भी कॉशी सीक्वेंस आप इसमें लो, मतलब we can find a Cauchy sequence in y which does not converge in y. तो ये जो y है ये <clears throat> कंप्लीट नहीं है। तो हमारे पास क्या आया, डोमेन तो कंप्लीट आ गया, बट होम्योमॉर्फिक इमेज को डोमेन जो था वो कंप्लीट नहीं आया, ठीक है। तो इसलिए हमने बोला कि completeness may not be preserved under homeomorphism. अब इसी में हम बाउंडेडनेस का भी कर सकते हैं बेटा कि सेट ऑफ नेचुरल नंबर्स जो हैं वो तो bounded नहीं होते, आपको पता है natural numbers are not bounded. But ये जो y मैंने डिफाइन किया था, ये मैंने क्या डिफाइन किया था, y equal to one by n N belongs to N, ये डिफाइन किया था। तो ये इसके ये, ये जो होगा आपका ये bounded होता है, क्यों? क्योंकि ये जितने भी नंबर्स हैं, ये वन बाय एन वाले जितने भी नंबर्स हैं ये हमेशा ज़ीरो और वन के बीच में लाई करते हैं, ज़ीरो और वन के बीच में लाई करते हैं, तो दोनों तरफ से बाउंड मिल गया। तो ये वाला सेट वाई जो है ये तो bounded है, बट जो आपका नेचुरल नंबर्स थे वो bounded नहीं थे, इसलिए boundedness is not preserved under homeomorphism. ठीक है बच्चों, सबको समझ आ गई बात? <coughs> तो हमें समझ आई बात कि boundedness and completeness are not preserved under homeomorphism. ठीक है बच्चों, तो आज homeomorphism में बेटा मुझे इतना ही कराना था, नेक्स्ट क्लास में isometry पढ़ाऊंगी। टिल then बच्चों पढ़ाई करते रहें, ऑल द बेस्ट।